Hello friends, welcome to Engineering Hotspot. Hope you are doing well. So आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ गवर्नमेंट द्वारा इंट्रोड्यूस करी गई SCHEME के बारे में, जिसका नाम है PM research fellowship. It's mean Prime Minister Research Fellowship for PhD program. तो इस RESERCH फेलोशिप में आता है कि जो इंडिया के बेस्ट इंस्टीट्यूट है, जैसे कि IITs, IIScs में आप PhD कर सकते हैं। तो आप सोच रहे होंगे कि PhD तो मैं पहले भी कर रहा था, मतलब PhD तो अभी तक तो हो ही रही है इंडिया में, है ना। तो इस RESERCH में ऐसा क्या अलग है कि मेरे को यहाँ PhD करके और इस RESERCH के थ्रू PhD करके क्या फ़ायदा होगा। देखो, मैं आपको एक बार समझाता हूँ डिटेल में। जैसे अभी तक जो आप PhD कर रहे थे उसमें आपका STIPEND मिलता है 25,000 गवर्नमेंट थ्रू, ठीक है। बट PMRF के अंडर जो PRIME MINISTER Research FELLOW है, PMRF के अंडर इस फेलोशिप के थ्रू आप PhD करते हैं तो 25,000 की जगह आपको STIPEND अलग मिलेगा, उससे काफ़ी ज़्यादा मिलेगा। और एक एक स्टूडेंट बहुत इंपॉर्टेंट होगा, उसका सिलेक्शन प्रोसीजर होगा और पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट के ही बच्चे वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। हर कोई इंस्टीट्यूट का या किसी प्राइवेट कॉलेज का स्टूडेंट वहाँ अप्लाई नहीं कर सकता। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं आपको आगे बताऊंगा, तो आप इस वीडियो के एंड तक बने रहे मेरे साथ में, आपको कंप्लीट डिटेल दूंगा, क्योंकि मेरे हिसाब से ये गवर्नमेंट का बहुत बेहतरीन स्टेप उठाया हुआ है। इससे इंडिया की ग्रोथ तो होगी ही, साथ में जो टैलेंट है, जो इंडिया में जो टैलेंट है वो इंडिया के लिए फ़ायदा करेंगे। जैसे अभी तक आप देखते आते होंगे IITs, NITs के बच्चे BTECH तो इंडिया में करते हैं, बट RESERCH के लिए बाहर MS करने जाते हैं मोस्ट ऑफ the student. और ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम था इंडिया के लिए कि स्टूडेंट्स बाहर जाके RESERCH करते हैं, ना कि इंडिया में रह के इंडिया के लिए डेवलपमेंट करें। तो उसी को ही मद्देनज़र रखते हुए शायद गवर्नमेंट ने ये स्टेप उठाया है।
तो ये डिसीजन लिया गया है MHRD minister Prakash Javadekar ने, और इस to promote this research program in India. तो आप देखोगे कि मैं क्या क्या बताने वाला हूँ इस वीडियो में। जैसे आप अगर एंड तक बने रहेंगे तो मैं आपको बताने वाला हूँ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, कब और कैसे आपको अप्लाई करना है, और आपको इस RESEARCH में जैसे मैंने बताया 25,000 से काफ़ी ज़्यादा मिलेगा, तो कितना STIPEND है और कैसे कैसे आपको ये देंगे और कितने बच्चे सेलेक्ट होंगे। हाँ, यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसीजर होता है, बहुत सारी चीज़ें होंगी, तो मैं आपको कंप्लीट डिटेल दूंगा इस बारे में। चलो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप देखते हैं PMRF scheme के बारे में। तो it refer to prime minister research fellowship, जैसा कि मैंने आपको बताया, और आप यहाँ देख सकते हैं। तो this scheme is meant to improve the quality of research by attracting the best talent across the country. जैसा कि मैंने बताया कि इस RESEARCH में हर कोई, इस RESEARCH फेलोशिप में हर कोई नहीं जा सकता, मतलब बेस्ट लोगों को सेलेक्ट किया जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं फोर्थ पॉइंट में 3000 बच्चों को सेलेक्ट करेंगे, और ये भी होगा 3 ईयर के पीरियड में, मतलब 3 साल तक 3000 बच्चे सेलेक्ट होंगे। वो डिपेंड कर सकता है, वेरी कर सकता है। अप्रोक्सीमेट अगर अपन मान के चलते हैं, एक साल में मान लो 1000 बच्चों को सेलेक्ट करा, second year 2000, third year total 3000, तो ये प्रोग्राम 3 साल में 3000 बच्चों को सेलेक्ट करने का होता है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखोगे कि और डायरेक्ट ADMISSION होंगे, जैसे under this scheme will be offered direct admission in PhD program in IITs and IISc के। जैसे मैंने बताया कि बेस्ट इंस्टीट्यूट हैं IIT IISc से आप PhD करेंगे। तो ये बेस्ट अपॉर्चुनिटी आपके लिए कि आप अगर अच्छे इंस्टीट्यूट से, जो मैं इंस्टीट्यूट आगे बताऊंगा कौन कौन से इंस्टीट्यूट से अगर आपने BTECH करी है या आपने DUAL DEGREE करी है, तो आप इन कॉलेजेस में अप्लाई कर सकते हैं PMRF के लिए। तो आगे देखते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अगर देखेंगे तो student should have completed और be pursuing the final year BTech. जैसा कि फर्स्ट पॉइंट पे लिखा है कि फाइनल ईयर, जैसे आपने 4 साल की BTECH करी है उस कॉलेज से, है ना। जैसे ये कॉलेजेस आपको यहाँ पर दिखा रखे कौन से कौन से कॉलेजेस से आप हो तो आप एलिजिबल हो PMRF के लिए। तो इधर देखेंगे IIEST, IISc, IITs, NITs, IISERs and centrally funded IIITs। जो सेंट्रली फंडेड नहीं है IIITs, वो बच्चे तो एलिजिबल वैसे नहीं है, बट हाँ सेंट्रली फंडेड IIITs के बच्चे एलिजिबल हैं। और एलिजिबल कौन से बच्चे जो BTECH जिन्होंने वहाँ से BTECH करी है, ओके, और जिन्होंने DUAL DEGREE इंटीग्रेटेड कोर्स किए हैं, जैसे BTECH प्लस MTECH जो 5 डिग्री का कोर्स होता है, वो बच्चे भी एलिजिबल है इस इंस्टीट्यूट के थ्रू जिन्होंने करा है। और जैसा कि आप सेकंड पॉइंट में देखते हैं कि आप BTECH कर रहे हैं, है ना, तो आपकी अगर CGPA 8 के नीचे है तो आप एलिजिबल नहीं हैं। आपकी CGPA 8 के ऊपर होनी चाहिए आउट ऑफ स्केल 10। और 5 एंड जिन्होंने DUAL DEGREE कोर्स किया है, जिन्होंने पाँच साल तक का किया है, तो उनको फर्स्ट 4 ईयर की CGPA देखी जाएगी, लास्ट ईयर की CGPA उनकी नहीं देखी जाएगी। तो फर्स्ट 4 ईयर की CGPA आप देखें, और फर्स्ट 4 ईयर की CGPA आपकी देखी जाएगी, 5 साल की नहीं देखी जाएगी अगर वो DUAL DEGREE कोर्स करते हैं। तो जैसा सेकंड पेपर में देख लेंगे आप, ये रेड रेड हाईलाइट किया है मैंने इधर। CGPA CPI of UG part first 4 year will be considered. Okay, तो ये तो हो गए आपके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। अब लिस्ट ऑफ एलिजिबल इंस्टीट्यूट्स, जैसे कि आप इस स्लाइड में देखते हैं कि IIST, IISCs, IITs, NITs, IISERs and centrally funded IIITs मिला के टोटल नंबर ऑफ 87 इंस्टीट्यूट्स हैं जिनके थ्रू आपने अपनी UG programme under graduation ली है, तो वो वाले बच्चे एलिजिबल हैं। जैसे कि ये कॉलेजेस है लिस्ट ऑफ एलिजिबल इंस्टीट्यूट्स, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कौन कौन से कॉलेजेस हैं। और जैसा कि टोटल कॉलेजेस आप देखेंगे तो 87 कॉलेजेस हैं, यहाँ के बच्चे एलिजिबल हैं, प्लस उनकी 8 CGPA है। मतलब ये तो सिर्फ अप्लाई करने के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। ओके, तो मेरा ये कहने का मतलब है कि जो मेरी बातें सुन रहे हैं, मतलब जो 10th 11th में है, 12th में है और उनको RESEARCH में बहुत इंटरेस्ट है, तो मेरा ये कहना है कि आप प्राइवेट कॉलेजेस में मत सोचे बिल्कुल भी, क्योंकि SCHEME बहुत बेस्ट है। अभी आप आगे जाकर देखोगे तो SCHEME के बारे में देखोगे कितनी शानदार SCHEME है ये। मेरा कहने का मतलब जो 12th class में बच्चे हैं या जो मेरी बात सुन रहे हैं, जिनके कजन्स और जिनके लव्ड वंस जो RESEARCH में बहुत इंटरेस्ट रखते हैं, तो उनको आप बताएं कि अप्लाई करो, पढ़ाई करो, जिससे इन कॉलेजेस में आप जा सकें, इन कॉलेजेस में आप 8 पॉइंटर रखें और RESEARCH में इंटरेस्ट है तो इस PMF के थ्रू आप PhD में RESEARCH करें। तो ये एलिजिबिलिटी इंस्टीट्यूट अपने क्राइटेरिया देख लिए। अभी सिलेक्शन प्रोसीजर्स, सिलेक्शन प्रोसीजर कैसे है, जैसे का फर्स्ट पॉइंट है, एक एप्लीकेंट एक से ज़्यादा इंस्टीट्यूट और एक से ज़्यादा ब्रांच में भी अप्लाई कर सकता है, बट Application form में उसको प्रेफरेंस देनी पड़ेगी कि फर्स्ट प्रेफरेंस, लाइक किसी की फर्स्ट प्रेफरेंस IISc है, सेकंड IIT Kanpur है, थर्ड IIT Madras है, फोर्थ IIT Delhi है, तो ऐसे प्रेफरेंस दे देंगे। और किसी को जैसे इंटरेस्ट है अलग अलग ब्रांच में तो उस ब्रांच का भी ये प्रेफरेंस दे सकते हैं। ओके, और अब आप सोचेंगे इसे जैसे अपन सेकंड पॉइंट में देखेंगे कि each nodal institutes will have a team to expert who will assess the application and prepare shortlist of applicant for written test or interview at the nodal institute. जैसे सेकंड पॉइंट में लिखा है NODAL INSTITUTE, ये NODAL INSTITUTE कोई अलग नहीं है, ये टॉप IITs का ही सब टॉप IITs में भी एक्सपर्ट्स ने मिलकर NODAL INSTITUTE फॉर्म हुआ है। तो आप जैसे अपना एप्लीकेशन फर्स्ट, तो मैंने आपको पहली प्रेफरेंस बताई, मैं फिर से बताना चाहता हूँ कि पहले तो आप इन 87 इंस्टीट्यूट्स के स्टूडेंट होने चाहिए, वो भी यूजी, ना MTECH ना वहाँ के PHD, वहाँ का BTECH आपका होना चाहिए फर्स्ट। सेकंड, आपको वहाँ से BTECH कर रहे हैं तो आपकी 8 CGPA होनी चाहिए मिनिमम। ओके, फिर उसके बाद में आपका टॉपिक RESEARCH से रिलेटेड, ओके, वो आपका डिसाइडेड होना चाहिए जिससे आप अप्लाई करोगे कि इस इस फील्ड में मुझे RESEARCH करना है। अब आपने अप्लाई कर दिया, ठीक है, अब आप शॉर्टलिस्ट होते हो आप उन इंस्टीट्यूट के थ्रू जो जो इसके अंडर जो जो इंस्टीट्यूट काम करे। जैसे आपने मैथमेटिक्स में आपने अप्लाई करा तो मैथमेटिक्स IIT Kharagpur के अंडर आता है। ओके, जैसा कि मैं आपको आगे दिखाऊंगा, मैथमेटिक्स IIT Kharagpur के अंडर आता है, तो वो इंस्टीट्यूट आपको असेस करेगा, वो पूरी टीम एक्सपर्ट्स आपको असेस करेगी और आपको शॉर्टलिस्ट करेगी रिटर्न या फिर INTERVIEW. जैसे कुछ इंस्टीट्यूट्स रिटर्न लेके और प्लस INTERVIEW लेके सेलेक्ट करेगी, कुछ इंस्टीट्यूट्स डायरेक्ट INTERVIEW लेके सेलेक्ट करेगी, मे बी कुछ इंस्टीट्यूट शायद INTERVIEW नहीं ले, मेरे हिसाब से शायद INTERVIEW सभी लेंगे, तो डिपेंड इंस्टीट्यूट से इंस्टीट्यूट वेरी करेगा, ठीक है। अब चलो मान लेते हैं कि आपने अप्लाई कर दिया और आप शॉर्टलिस्ट हो गए, तो शॉर्टलिस्ट स्टूडेंट्स मैंने बताया रिटर्न और INTERVIEW के लिए NODAL INSTITUTE जो जो उसके अंडर है वहां पर आपको कॉल करेंगे, ठीक है। और final selection of shortlisted applicants will be made based on the performance in the interview. जैसे आपने कोई टॉपिक सेलेक्ट करा, आपको इंटरेस्ट है, तो वो आपका INTERVIEW में असेस करेंगे कि आपका वो टॉपिक कितना आपको इंटरेस्ट हो, कितनी आपको RESEARCH में इंटरेस्ट हो, कितना आपने ऑलरेडी BTECH के प्रोजेक्ट्स किए हैं उसके ऊपर। जैसे आपको BTECH में जो प्रोजेक्ट मिलते हैं ग्रुप प्रोजेक्ट्स, और उस पर आपने कैसे करा है, कैसे काम किया है, तो वो सब INTERVIEW में आपको जज करेंगे वो लोग कि आप उस लायक हैं या नहीं हैं। तो अराउंड 1000, मैंने कैसे बताया था कि 3 साल में 3000 बच्चे सेलेक्ट करने हैं, तो अराउंड मान लो कि एक साल में 1000 बच्चे सेलेक्ट हुए, तो around 1000 best students who have completed, और जैसे जिन्होंने या तो कंप्लीट कर लिया, जिन्होंने मान लो BTECH कंप्लीट कर दिया है, या जो फोर्थ ईयर में है और जिनका फोर्थ ईयर चल रहा है, या फिर जिनका इंटीग्रेटेड प्रोग्राम है MTECH में, okay, in science and technology stream from IISc, IITs, ये जो टॉप 87 इंस्टीट्यूट्स हैं वहां से, तो PMRF scheme आपको ऑफर करेगा direct admission in PhD program in IITs and IISc सिर्फ। ओके, तो गाइज ये है नोडल इंस्टीट्यूशंस। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने PDF का लिंक डाल रखा है, आप वहाँ क्लिक करेंगे तो आपको नोडल इंस्टीट्यूशंस का आपको PDF मिलेगा ऐसा। तो यहाँ पर आप देखेंगे, जैसा मैं समझाता हूँ, एक टॉपिक है एग्रीकल्चर एंड फूड ENGINEERING, आपने टॉपिक लिया और उस टॉपिक पे आपको करनी है RESEARCH, तो वो टॉपिक IIT Kharagpur के अंडर आता है, ठीक है। आर्किटेक्चर एंड रीजनल प्लानिंग करनी, तो वो भी IIT Kharagpur के अंडर आता है, ठीक है। और जैसा कि आप देखेंगे कि IISc के अंडर आ गया, केमिस्ट्री पूरा IISc के अंडर आ गया है, ठीक है। केमिकल ENGINEERING IIT Gandhinagar के अंडर है। तो जो केमिकल इंजीनियर जो MSc side के हैं वो लाइक केमिकल ENGINEERING में ज़्यादा इंटरेस्ट रखते हैं, तो वो सब IIT Gandhinagar के अंडर कर लेंगे RESEARCH, ओके। और सिविल ENGINEERING पूरी IIT Roorkee के अंडर आ जाती है, है ना। और जो लड़के यहाँ पर हैं, जो लड़के कंप्यूटर साइंस से वो IIT Delhi के अंडर आ जाते हैं। तो आप इस चीज़ को पूरा कंप्लीटली पढ़ें और इस PDF को आप ध्यान से देखें कि आपको किस RESEARCH फील्ड में इंटरेस्ट है और कौन से इंस्टीट्यूट में आपको RESEARCH करनी है। It depends on you. तो इस नोडल इंस्टीट्यूशन में जैसा कि उन्होंने पहले से ही उन लोगों ने अपने उसमें डिस्क्रिप्शन पे दे रखा है कि आप एक से ज़्यादा इंस्टीट्यूट भी अप्लाई कर सकते हैं, मिलेगा आपको एक ही इंस्टीट्यूट, पर हाँ आप अप्लाई एक से ज़्यादा इंस्टीट्यूट कर सकते हैं और एक से ज़्यादा ब्रांच कर सकते हैं प्रेफरेंस रिगार्डिंग। चलो मान लिया आपको IIT Delhi नहीं मिला और आपकी सेकंड प्रेफरेंस IIT Kharagpur है, ठीक है, तो IIT Kharagpur आपको मिल सकता है। तो depend on your talent and depend on your luck कि आपको क्या मिलता है आपकी प्रेफरेंस के हिसाब से। बाकी फ़र्क नहीं पड़ता कि कहाँ जाना है, क्योंकि all institutes are as good as कोई सब इंस्टीट्यूट अपने आप में बेस्ट हैं। तो ये नोडल इंस्टीट्यूशंस के बारे में आपको डिटेल्स दी हैं, कोई डाउट होता तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो गाइज़ इसको अप्लाई कैसे करना है? अप्लाई करने का प्रोसीजर है, अप्लाई करने से पहले आपके पास एक आधार कार्ड नंबर होना चाहिए, फोटोग्राफ, मतलब आधार कार्ड नंबर के लिए आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए। तो आधार कार्ड जिनको RESERCH के लिए जाना है आगे PMRF scheme के थ्रू, तो अपना जिनके पास आधार कार्ड नहीं है वो आधार कार्ड बनवा लें। ओके, और वो नंबर आपको रिक्वायर्ड होगा, फोटोग्राफ रिक्वायर्ड होगी, प्रोजेक्ट का एब्स्ट्रैक्ट आपको 1000 शब्दों में विद इन 1000 वर्ड्स आपको तैयार करना है अपनी सीवी में या उनके फॉर्म में, और आपको ये अपनी एक सीवी रेडी करनी है बिफोर अप्लाइंग। सो यहाँ पर आप एक लिंक दिया है सेकंड नंबर पे, इस लिंक पे आप क्लिक करेंगे तो आप Application form पे पहुँच जाएंगे जहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। तो Application form का लिंक है, आप अप्लाई करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ओके, और एक एक इंस्ट्रक्शन आप केयरफुली पढ़े, उन इंस्ट्रक्शंस में आपको डाउट आता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, तो हम आपको उसका जवाब देंगे, हम हमारा बेस्ट आपको रिप्लाई करेंगे। एप्लीकेशन फ़ी है इस फॉर्म की 1000 रुपीज़ और ये SBI collect के थ्रू आप पे कर सकते हैं। ओके गाइस, तो अब देखते हैं फेलोशिप। तो गाइस ये देखिए, ये it is the biggest surprise for this fellowship PMRF। 70,000 per month आपका STIPEND होता है इस SCHEME के थ्रू। अगर आप इस SCHEME के थ्रू नहीं करते हैं PHD तो आपको 25,000 पर मंथ STIPEND होता है। तो 45,000 का अराउंड आपको डिफरेंस मिलता है। अगर आप PMRF के थ्रू हैं तो आप 45,000 एक्स्ट्रा STIPEND मिलेगा, अगर आप PMRF के थ्रू नहीं हैं तो आपको 25,000 STIPEND मिलेगा। अब it's like around आप देख सकते हैं कि एक गवर्नमेंट ए ग्रेड पोस्ट की जो सैलरी होती है उतना आपको STIPEND मिल रहा है विदाउट टैक्स, because a government rule है कि स्कॉलरशिप पे कोई टैक्स नहीं होता। ओके गाइस, और सेकंड मैं बताता हूँ आपको और क्या फ़ायदा है। एक IIT में और IISc में जो फीस है, ट्यूशन फीस, और वो बिल्कुल बहुत कम है, वो बिल्कुल नेग्लिजिबल के अराउंड है। और वहाँ पर आपको फील भी नहीं होगा कि आपका रहने खाने पीने का कोई खर्चा भी है। तो it's like dream come true उन लोगों के लिए जिनको RESEARCH करनी है। तो गाइस, तो आप देख सकते हैं कि एक साल में 70,000 पर मंथ आपको STIPEND मिल रहा है। फर्स्ट ईयर में आपको 70,000, 5 साल का PhD course होता है। IITs और IISCs में, लाइक इंडिया में अगर आप RESEARCH करते हो तो आपको मिनिमम 5 साल तो लगते ही लगते हैं। तो 5 साल तक का इन्होंने आपको दे रखा है आउटलाइन की 70,000 फर्स्ट ईयर में देंगे, सेकेंड ईयर में 70,000 देंगे, 75,000 थर्ड ईयर में देंगे जो 5,000 बढ़ के हैं। फोर्थ ईयर में आपको 80,000 मिलेगा और फिफ्थ ईयर में आपको 80,000 मिलेगा। तो guys go for it, best opportunity आपको मिली है जो इसी साल से लागू हो रही है। आज से पहले ये SCHEME नहीं थी, 2018 फर्स्ट स्टार्ट कर रहे हैं। और अपार्ट फ्रॉम this, stipend के अलावा हर एक स्टूडेंट पे गवर्नमेंट 2 लाख रुपीस हर साल, 2 लाख रुपए हर साल एक स्टूडेंट पे गवर्नमेंट फंड करेगी। टोटल 10 लाख रुपीस आपको 5 साल में आपको गवर्नमेंट फंड करेगी प्रोजेक्ट रिलेटेड इंस्ट्रूमेंट्स के लिए। ओके, और जैसे एक और चीज़ क्लियर कर देता हूँ आपको कि जो बच्चे इन 87 इंस्टीट्यूट से BTECH करे हुए हैं या dual degree MTech courses plus BTech courses वाले हैं, प्लस उनकी 8 CGPA है, वही एलिजिबल हैं। उन 87 इंस्टीट्यूट्स में से अगर आपने BTECH नहीं करा है, dual degree BTech plus MTech नहीं करा और सिर्फ MTECH करा है, तो आप एलिजिबल नहीं हैं PMRF scheme के लिए। ओके, तो ये चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए कि आप उस इंस्टीट्यूट से BTECH ज़रूर होनी चाहिए। वो मैटर नहीं करता उस इंस्टीट्यूट से आप मास्टर्स कर रहे हैं, आप एलिजिबल नहीं होंगे। तो एक और चीज़ आ जाती है कि जिन लोगों ने DUAL DEGREE करी है वो लोग 4 साल तक PHD करेंगे, जिन लोगों ने DUAL DEGREE कोर्सेज नहीं करे हैं वो 5 साल तक PHD करेंगे। तो गाइस, और कोई फेलोशिप से रिलेटेड डाउट आता है आपको तो आप बेझिझक कमेंट सेक्शन में पूछें और आपको उस आपके डाउट का आपको रिप्लाई हम जितना जल्दी हो सकते हैं उतना जल्दी आपको देंगे। और कोई भी डाउट हो तो आप बेझिझक कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और हम आपको उसका आंसर करेंगे। तो guys, don't waste your time. आज 23 हो चुकी है और लास्ट डेट अप्लाई करने की 31 मार्च 2018 है। तो अभी भी आपके पास 7 दिन है, जिन्होंने अप्लाई नहीं करा वो अप्लाई कर दें। This is the best opportunity. Okay, so hurry up.
गाइज ये डेट्स हैं जो आप देखेंगे कि 24 फरवरी को application form निकल चुके थे, 31 मार्च इनकी लास्ट डेट है। और जिन टॉपिक के अंडर आपको RESEARCH करनी है, अगर उसका रिटन TEST होगा उन NODAL INSTITUTES के थ्रू तो 15 अप्रैल के अराउंड होगा। अगर आप रिटन TEST क्लियर करते हैं तो INTERVIEW आप INTERVIEW के लिए एलिजिबल होते हैं तो 15 मई ऑनवर्ड्स आपका INTERVIEW होता है। और आप INTERVIEW में सेलेक्ट होते हैं या जो भी है, आपका रिजल्ट 1 जून के अराउंड अनाउंस हो जाएगा। सो गाइस देखें, भरें इस चीज़ को। Good luck and do well in life. Take care.